Madhya Pradesh 15 February 2020 शनिवार, मध्य प्रदेश की आज की ताज़ा खबर। तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब न्यूज़ चैनल में और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त कुलदीप पांडे। दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मध्य प्रदेश की आज की ताज़ा खबर के विषय में जो निकल के आ रही है दिनांक 15 फरवरी 2020 शनिवार से। कौन कौन सी खबरें हैं और क्या पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस तरह का अपडेट न्यूज़ मध्य प्रदेश में सबसे प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सके। दोस्तों, वीडियो पसंद आए लाइक करें, ऐसे लोगों तक शेयर करें। आइए बढ़ते हैं अपडेट की ओर, जान लेते हैं पूरे अपडेट को विस्तार से। आइए शुरू करते हैं पहली बड़ी अपडेट खबर से जो निकल के आ रही है। सरकार हर हर घर हर बार घर भेज देती है, इस बार वापस नहीं जाएंगे, ये कहना है मध्य प्रदेश के अतिथि शिक्षकों का। दोस्तों, मध्य प्रदेश के शासकीय स्कूलों में कार्यरत अतिथि शिक्षकों ने सत्याग्रह के तिरपनवें दिन भी क्रमिक भूख हड़ताल में बैठकर भजन के माध्यम से कमलनाथ सरकार को आने का आह्वान किया। आज की क्रमिक भूख हड़ताल में बैद्यनाथ प्रजापति, सीधी बलबीर सिंह सिसोदिया, सीहोर से देवेंद्र शाक्य, सीहोर से रामस्वरूप गुर्जर, सीहोर अजीत जैन शास्त्री टीकमगढ़। लेकिन आज तक यह गूंगी बहरी सरकार अतिथि शिक्षकों को आ, हाल जानने उनके पास नहीं पहुंची। अतिथि शिक्षक अपने नियमितीकरण को लेकर 25 दिसंबर 2019 से अनिश्चितकालीन सत्याग्रह पर बैठे हुए हैं। उनके बीच शिक्षा मंत्री ने आकर उन्हें घर जाने की सलाह भी दे दी, लेकिन सत्याग्रह अतिथि शिक्षक बिना कुछ लिए मैदान छोड़ने को तैयार नहीं हैं। उनका कहना है कि सरकार हमें हमेशा यह कहकर घर भेज देती है कि आपके बारे में बहुत जल्द कुछ न कुछ आ, कर, करने को सोच रहे हैं, आपके लिए पॉलिसी तैयार की जा रही है और जैसे ही अतिथि शिक्षक मैदान छोड़कर घर जाते हैं, सरकार उनके लिए दमनकारी आदेश जारी कर देती है। इस वर्ष लगभग 80% अतिथि शिक्षक स्कूलों से बाहर हो गए हैं जो 10 साल से कार्य कर रहे थे, क्योंकि सरकार ने 3 महीने कार्य करने वालों को अनुभव पर 25 अंक दे दिया, लेकिन जो अतिथि शिक्षक 10 सालों से कार्य कर रहे थे उनको उनके अनुभव का लाभ नहीं मिला, जिससे वह इस साल स्कूल में लगने से रहे। अतिथि शिक्षक संगठन के प्रदेश अध्यक्ष सुनील परिहार शिक्षा मंत्री पर आरोप लगाते हुए कहा कि शिक्षा मंत्री भाजपा सरकार के दिए हुए शिक्षक भर्ती में 25% आरक्षण को अपना बता रहे हैं, क्योंकि उन्होंने कहा कि सर, कांग्रेस सरकार से हमें कुछ भी नहीं मिला, जो कुछ भी दिया भाजपा सरकार ने दिया था और 25% आरक्षण भी भाजपा सरकार की ही देन है, कांग्रेस सरकार की नहीं है। लेकिन सरकार को भूल भूल चुकी चुकी है कि हम उसे उसे लाए हैं। सत्याग्रह में शामिल हुए शिक्षकों ने बताया है कि हम पिछले वर्ष ऑनलाइन भर्ती से बाहर हो गए हैं और अगर अब मजदूरी करने के लायक भी नहीं बचे हैं, क्योंकि सरकार ने हमें शिक्षक की उपाधि दे दिया थे और हमारा परिवार आज सड़क पर आ गया है। हम दाने दाने के लिए मोहताज हो गए हैं। हमने कांग्रेस सरकार से के वचन पर भरोसा कर, करके उसको वोट दिया और उनकी सरकार बनाने में मदद की थी। शायद सर, कांग्रेस सरकार हमारे भविष्य की चिंता करते हुए हमारे भविष्य को संवारेगी। लेकिन आज दो माह से सत्याग्रह करते हुए और, और कांग्रेस सरकार को बने लगभग डेढ़ वर्ष पूरा हो चुका है, लेकिन सरकार ने आज तक हमारे लिए कुछ भी नहीं किया है। जो भी किया उन्होंने नियम बनाए उन्होंने हमारे लिए अब वह दमनकारी साबित हुए हैं। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं दूसरी बड़ी अपडेट खबर की जो निकल के आ रही है। EPFO प्राइवेट कर्मचारियों को मिली आज़ादी, HR के सामने गिड़गिड़ाने की नहीं पड़ेगा। दोस्तों, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने विभिन्न कर्मचारियों में काम करने वाले करोड़ों कर्मचारियों की बड़े राहत दी है। प्राइवेट कर्मचारियों को अब स्वतंत्रता मिल गई है कि वह नौकरी छोड़ने के ता-, तारीख खुद दर्ज कर सकते हैं। इससे पहले यह अधिकार केवल नियोक्ता के पास था, यानी कर्मचारियों को HR के चक्कर लगाने पड़ते थे। EPFO की ओर से ट्विटर पर दी गई जानकारी के मुताबिक EPFO ने अपने सिस्टम को और भी आसान कर दिया है। पहले नौकरी छोड़ने की तारीख नहीं होने से फंड निकालना या ट्रांसफ़र करना अटका रहता था। अब भविष्य निधि संगठन ने इस टेंशन को पूरे करने के लिए यूनिफाइड पोर्टल यानी यूएएन पर एक नई सुविधा शुरू कर दी है। इस सुविधा के तहत कर्मचारी पिछला कंपनी छोड़ने की तारीख खुद अपडेट कर सकता है। EPFO कर्म-, कर्मचारी नौकरी छोड़ने की तारीख खुद दर्ज कर सकता है और EPFO भविष्य निधि संगठन ने अब इस अपने खाताधारकों के लिए एक ऑनलाइन सुविधा शुरू की है। इसमें EPFO अकाउंट होल्डिंग नौकरी छोड़ने की तारीख को खुद अपडेट कर सकते हैं, यानी वे EPFO के रिकॉर्ड में बता सकते हैं कि उन्होंने अपने संस्थान को कब छोड़ा है। इन नियमों के बदलने से क्या होगा दोस्तों, एक्सपर्ट बताते हैं कि पिछले इस तारीख को केवल संस्था ही अपडेट कर सकता था। अगर EPFO रिकॉर्ड में नौकरी छोड़ने की तारीख दर्ज नहीं है तो ईपीएफ खाताधारक अपने ईपीएफ खाते से पैसा ना तो निकाल सकते हैं ना ही ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं तीसरी बड़ी अपडेट खबर की जो निकल के आ रही है। एक बड़ी ही बड़ी खबर निकल के आ रही है जो सरपंच ने स्कूल, कॉलेज और कोर्ट के लिए एक दशमलव दो पाँच करोड़ की ज़मीन दान की। दोस्तों, मध्य प्रदेश में गरीब करीब चौबीस हज़ार ग्राम पंचायतें हैं। ज़्यादातर ग्राम पंचायतों के सरपंच पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं। कई सरपंच ने करोड़ों की सरकारी ज़मीन पर कब्जे कर लिए हैं, लेकिन भ्रष्टाचार की दल-, दलदल में एक सरपंच कमल की तरह स्वच्छ और शुद्ध नजर आ रहा है। नाम है कमल सिंह धाकड़, जो पेशे से किसान है। कमल सिंह ने अपने गांव और आसपास स्कूल, कॉलेज और कोर्ट और किसानों के लिए मार्केटिंग सोसाइटी का ऑफिस खोलने हेतु एक दशमलव दो पाँच करोड़ की ज़मीन सरकार को दान कर दी है। दो हज़ार दस में जब सरपंच ने थे तब मॉडल स्कूल मंजूर हुआ था। विदिशा के पत्रकार की एक रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश के विदिशा जिले के नटेरन तहसील के स्थित सेव के गांव के किसान कमल सिंह धाकड़ आज पूरे क्षेत्र के लिए मिसाल बन चुके हैं। इक्यावन वर्षीय कमल सिंह बताते हैं कि वर्ष 2010 में वह ग्राम पंचायत सेव के, के सरपंच भी थे।
उस समय केंद्रीय योजना के तहत नटेरन में मॉडल स्कूल मंजूर कर हुआ था, लेकिन नटेरन में भवन के लिए शासकीय जमीन उपलब्ध नहीं थी। 2013 में स्कूल के लिए पाँच बीघा जमीन दान की थी। गांव का कोई कोई व्यक्ति जमीन देने को तैयार नहीं था। इस स्थिति में यह स्कूल दूसरी क्षेत्रों में शिफ्ट करने की बात होने लगी थी। उनकी ज़मीन नटेरन गांव से लगी हुई थी। जब उन्हें यह बात पता चली तो उन्होंने स्कूल के लिए अपने गांव की पाँच बीघा ज़मीन दान करने की पेश की थी, जिससे प्रशासन ने स्वीकार कर लिया। और 2013 में जब प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान एक यात्रा में नटरन आए तो उन्होंने अपनी पाँच बीघा ज़मीन का दान पत्र उन्हें सौंप दिया। 2017 में कॉलेज के लिए 12 बीघा ज़मीन दान की थी। कमल सिंह बताते हैं कि दो साल के भीतर वह इस ज़मीन पर भवन बनकर तैयार हो गया। आज स्कूल में करीब 400 बच्चे पढ़ रहे हैं। इसी तरह तीनों तीन साल पहले नटरन में शासकीय कॉलेजों के लिए ज़मीन नहीं मिल रही थी। अधिकारियों ने उनसे ज़मीन देने का आग्रह किया। उन्होंने अपनी बारह बीघा ज़मीन कॉलेज के लिए दे दी थी। इस ज़मीन पर भवन बनकर तैयार है। इसके अलावा मार्केटिंग सोसाइटी के लिए एक बीघा और कोर्ट भवन के लिए अभी पाँच बीघा ज़मीन दान कर चुके हैं। कमल सिंह अब तक कुल तेईस बीघा ज़मीन दान कर चुके हैं। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं चौथी बड़ी अपडेट खबर की जो निकल के आ रही है ज्योतिरादित्य सिंधिया से। ज्योतिरादित्य सिंधिया के बयान के बाद कमलनाथ कमलनाथ सोनिया गांधी से मिलेंगे। दोस्तों, कांग्रेस महासचिव ज्योतिरादित्य सिंधिया द्वारा मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी के वचन पत्र को लेकर दिए गए बयान के बाद मुख्यमंत्री कमलनाथ आज दिल्ली में सोनिया गांधी से मिलेंगे। आधिकारिक रूप से उन्होंने बताया कि वचन पत्र को लेकर उनकी सोनिया गांधी से बात हुई है। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सड़कों पर उतरे उतरने की धमकी भी दी थी। ज्योतिरादित्य सिंधिया एक बार फिर कांग्रेस और कमलनाथ के खिलाफ मुखर दिखाई दिए हैं, जिससे सबसे पहले उन्होंने दिल्ली विधानसभा चुनाव को बेहद निराशाजनक बताते हुए कांग्रेस पार्टी की कार्यप्रणाली में बदलाव की सख्त ज़रूरत वाला बयान दिया और फिर उसके बाद अतिथि शिक्षकों को और नियमितीकरण की मांग के समर्थन में कमलनाथ सरकार को हिला देने वाला बयान दिया। उन्होंने स्पष्ट कहा है कि वह कुछ समय और इंतजार करेंगे। यदि कमलनाथ ने वचन पत्र के एक एक से एक वचन पूरा नहीं किए नहीं किए तो वह खुद सरकार के खिलाफ आंदोलन करेंगे। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं पांचवें अंतिम बड़ी खबर के बारे में जो निकल के आ रही है। जिला GWALIOR जिले में धारा एक सौ चौवालीस लागू, आम सभा, रैली, धरना पूर्णतः प्रतिबंधित। दोस्तों, जिले में हाई कोर्ट, हायर सेकेंडरी और सीबीएसई आदि की वार्षिक परीक्षाओं एवं लोकहित में जिला मजिस्ट्रेट जिला ग्वालियर अनुराग चौधरी ने दंड प्रक्रिया प्रक्रिया की संहिता की धारा एक सौ चौवालीस के तहत आगामी आदेश तक ग्वालियर जिला सीमा अंतर्गत किसी भी सार्वजनिक स्थल पर बिना किसी पूर्व अनुमति के किसी भी प्रकार के जुलूस, मौन जुलूस, सभा, आम सभा, रैली, धरना प्रदर्शन आदि करने पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया है। यह आदेश पुलिस अधीक्षक जिला ग्वालियर के प्राप्त प्रतिवेदन के आधार पर जारी किया गया है। जिला मजिस्ट्रेट अनुराग चौधरी द्वारा जारी दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौवालीस के तहत किसी भी प्रकार के Cutout, banner, poster, flex, hoarding, झंडे आदि जिन पर किसी भी धर्म, व्यक्ति व्यक्ति या संप्रदाय, जाति या समुदाय के विरुद्ध नारे या अन्य भड़काऊ भाषा का इस्तेमाल किया गया हो या प्रकाश प्रकाशन का निजी या सार्वजनिक स्थानों पर पूर्णतः प्रतिबंध प्रतिबंध होगा। किसी भी निजी अथवा सार्वजनिक भवन एवं संपत्ति पर आपत्तिजनक भाषा अथवा भड़काऊ नारे लिखने की पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा। जिले की सीमा के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति ध्वनि विस्तारक यंत्रों का प्रयोग बिना सक्षम अधिकारी की अनुमति के नहीं कर पाएगा। दर्शकों, कुछ जानकारी जो हम आपके लेकर आए थे मध्य प्रदेश की आज की ताज़ा खबर जो निकल के आ रही थी दिनांक 15 फरवरी 2020 शनिवार से। तो आशा करते हैं आपको हमारा आज का विषय पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। दर्शकों, आज के इस वीडियो में इतना ही। हम फिर आज होते हैं नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।